this conference will now be recorded सबसे पहले हम यहां पर दो सिनारियों की बात करेंगे सबसे पहले फर्स सिनारियों यह होता है वर्क इन सिंगल लोकेशन विट मल्टिपल ब्रांचेज क्रिएटेर इन सिंगल कंपनी ऑप्शन एवलेबन दीन एस्क्वल आन एक्सेस बोर्ट कभी-कभी लोगों की यह रिक्वायर्मेंट होती है कि हम हमारा ओफिस तो एक ही जगा है कंदा एक कांट्र वर इंब और ऊफिसर मल्टिपल और ऑफिस में सेल और पषचेज होता है या थी सेल होता है वो और कर था हैं और को बριला लेटा के Creating गैव यहां पे सिनारियों में क्या होता है कि अगर एक यह ऊफिस में सारे तो जैसे मुंबई में एक आफिस है मुंबई में अच्पार समझो नाग पूर में है और दूसरी प्रांच समझो में है शूरत में है दो पहला तो विद्थिन सेम स्टेट होगया क्योंकि मॅंबई में हैड़ ऑफिस है जो स्लेफ्रेकंट स्टेट में हो गया उस पर सेम पाइंट पर दूसरी जीस्टी नंबर है तो इस तरह और हमें सॉप्टर के वाल लगाना है मुंबई में जहां पर हैड़ आप अब नाकुर वाले और सूरत वाले दुन मुंबई में काम करना चाहते हैं या नहीं चाहते हैं वह एक अलग बैटा रहे अगर वह काम करना चाहते हैं तो सिस्टम को क्लाउड पर कनेक्ट कर दो और मुंबई वाला मुंबई में क्लाउड ले लो या मुंबई जहां पर भी सर्वर रहेगा वहां पर ले लो या मुंबई में आपका जो सर्वर है उसके स्टाटिक आई-पी लेके और टी-स प्लस बगेर डाल के डारेक्ट कर सकते हैं तो इसमें एक तो यह हो गया आपका सर्वर एक हो गया एक सर्वर से जबी नागपुर वाला लागिन करेगा तो उसको क्यों नागपुर का ही डेटा दिखेगा और सूरत वाला लागिन करेगा तो उसको क्यों सूरत का ही एक्सेस मिलेगा और स सब्सक्राइब करता है अब एक तो यह हो गया रिमोट एक्सेस जैसे हमने आड़ीपी के उसको बताया कि नागपुरवाला वहां से सब्सक्राइब करते हैं यह यह तो हो गया हमने मुंबई में तीन काउंट डाल दिया एक काउंट नागपुर में यूज हो गया एक एक काउंट आपका सूरत में यूज हो गया और एक काउंट सर्वर पे यूज हो गया तीन लोग एक साथ में काम कर पाएंगे दूसरा यह होता है कि हमें आड़ीपी अगर नहीं करने करना है तो क्या है और ड़ीप के लाइसस नहीं लगते हैं कि सर्वर पर ही सारी चीज़े रहती हैं वहां पर तीन लोग लायन पर काम कर सकते हैं तो लायन पर काम करेंगे तो लायन पर काम करने के लिए भी configuration same to same होगी वो RDP से ना करने करके LAN पे connect करेंगे बस इतना ही फरक होता है बाकि इसमें कोई फरक नहीं होता है configuration same to same रहती है multiple branch में RDP से ना कुर अशूरत ना connect करते हुए वो केवल LAN पे operate करेंगे बस यही difference होता है इसमें work करने के लिए आप access और SQL दोनों ही उटिलाइज कर सकते हो इंटरप्राइज एडिशन इस्टेंडर में branch accounting option available नहीं है अब यह तो first scenario हो गया single location with multiple branches created in single company option available in SQL and access mode जो scenario 2 रहता है उसमें branch synchronization की बात आती है उसमें जो head office होता है head office में SQL server और SQL edition mandatory होता है first scenario में हमने यह बताया कि multiple branches है आप RDPP यूज करना चाहते हो या LAN पे यूज करना चाहते हो आपको दोनों ही software suitability मिल जाती एक्सेस और SQL की लेकिन scenario 2 में क्या होता है का आपके head office में केवल SQL server ही चलेगा है आप एक्सेस नहीं डाल सकते हो head office में केवल SQL server ही डाल सकते हो कि अब यह SQL server हम डालते हैं तो उनसे customer से यह पूछना रहता भी असर आप है head office में कितने user हैं जितने user है उसके प्राइस जाएगी और फिर कितने प्रांचेश है और ब्रांच में जो software लगेगा वो single user चाहिए double user चाहिए multi user चाहिए है तो उसके according आप ब्रांच में वो software लगा तो और फिर सिंक्रोनाइजिशन की अगर ओपन करें तो कभी कभी सिनारियो होता है कि हमारा एक ही ब्रांच आफिस है और एक है तो हम ब्रांच आफिस है अगर ओपन करें तो मुझे है अगर एक जाए और है आफिस पे लॉगिन करें तो ब्रांच आफिस का भी डेटा दिख जाए तो यह सिनारियो भी होता है तूसकेस में क्या करना पड़ता है कि सारे डेटा को सारे लोकेशन पे बेजना पड़ता है तो इस तरह से वर्की कर सकते हैं अब जैसे हमने यहां पर दाला है वर्किन मल्टिपल लोकेशन विद बिजी विद आप्शन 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 पर दिसकस करेंगे तो यह सारी हम देखेंगे प्रेक्टली कैसे कैसे हम यह तीजे करेंगे पहले हम सिनारियो वन पर डिसकस करेंगे पर सिनारिय उवनपर डिसकस करने के पार हम फिर सिंख्रोड़ाइशन पर डिसकस करेंगे पर उसके हम और कुछल सी चीज किस तरह से करना उने वह सारी चीजय हम समझागे अब हम आते हैं नेक्स पाइंट पे सिनारियो वन के एक्जांपल यह जो पॉइंट है ब्रांच प्रियेशन पॉइंट नमबर वन क्लियेट यह नमबर आप ब्रांचे वाउचर स्लीज गुरुप टाइगें यूजर टाइगिंग टुइस स्पेसिफिक ब्रांच मातेरियल सेंटर टाइगें यह इतने ब्रांच क्रेशन के पार्ट है नीचे वाला दो नमबर जो पॉइंट है वो सिंक्रोनाइजिशन का पार्ट है जब हम यह चोब्यों को सिंक्रोनाइज करने लिए करते हैं तो आपका एकई ऑकी एक ही बॉंश में मंठील करना है मादनए अटीज है चोपांफेजर्ट नंबर फोली आपको सिंशन की टैगिंग नहीं करनीए सब्सक्राइब करनी है जब आपके ब्रांचोंज में आपके सॉप्टर एंटरप्राइड एडिशन लगे हो एस्क्यूल एडिशन या एक्सेडिशन आप इसके बाद हम चलते हैं विजी में यह विजी सेट सर्वाइब फॉर्मेशन अब यहां पर सेट सर्वाइब इसका मतलब यह आपका सब्सक्राइब तो नहीं है यह बाहर का है तो हम इसकी लोकल आइपी पता करेंगे लोकल आइपी क्या है लोकल आइपी पर फिर कैसे कन्फिगर करते हो भी इंच लिए मैं बटा देता हूं हम यहां पर गए हमने यहां पर डाल एक वाल सब्सक्राइब यहां पर कंफिग्रेशन मैंनेजर में हम तो लेगे एस्क्यूल कंफिग्रेशन मैंनेजर में कि हम देगे वाला ले लिया अब हम एक बने आप चेक कर लेते हैं यह पर्फेक्ट है या डालना पड़ेगा पीची का नाम डालेंगे पीची के नाम पर अगर आपको नहीं पता है तो उसका सिंपल आइडिटिफिकेशन है आप डाट भी डाल सकते हैं कि स्लाइस जो यहां पर बीजी एस्कूल एस्क्यूल कि 2014 कि इतना टाल कि हम एक बार चेक कर लेंगे ओपन कंपनी एक ट्रेंट कंपनी पर क्लिक अब यहां पर बता रहें यूजर नेम पास्वड इस इंक्रेक्ट होगा हमने यहां पर नॉर्मल पास्वड डाल दिया जो है अब एक बार चेक कर लेते हैं नहीं तो हम एक बार मैंने में शुड़ीयों कर ओपन करके देख लेते हैं कि आप पास्वड है नहीं तो उसको रिशेट भी कर देखें कि अब कि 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 अ कि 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 हमने साट्ट किया है सार्थ हो लाइए एक को हम बंद कर देते हैं पहले हम यह वाला इसको लॉगिन करते हैं यह हमें भी पता नहीं है हम इसका पास्वरी चेंज कर दें वह ठीकर रहे हैं तो यह इस आपटी तो यह पीड़ें हैं इसे प्रेंट इसफीं कि आ अपर्टी इस अपर्या देश्यां और यहां प्रमने पास्वर्ट चेंज करते हैं कर लेते हैं कि यह वर कर रहा है कि नहीं कर रहा है कि अभी नो कंपनी पाउंड आ रहा है कि इसका मतलब यह काम कर रहा है कि अभी यहां इसको बंग कर रहते हैं कि रेट कंपनी पर क्लिक करते हैं और यहां पर डालते हैं कि मल्टी इस ब्रांच के कांटी कि अब इसको सेव कर लिया अब इसमें हम दो सिनारियों देखेंगे तक तक हम भी नोट कर लेते हैं कि यह चोड और वियों कि एक सिनारियों हम यह देखेंगे जो लोगों को जर्वत पड़ती हैं कि दूसरा हैंडलिंग इस टॉक ट्रांसफर इन मल्टी ब्रांच मल्टी ब्रांच के इस में स्टाप ट्रांसफर करें कैसे एंडल करेंगे हैं कि यूजर राइट्स यह दूती जी जह हैं वह हम कैसे देखेंगे वह बहुत सब्सक्राइब मारा झॉग्ट मॉग्त आस्धर हैं कि याल रहां मॉग्त सब्सक्राब क्योllingा प म1 की जह हमान 되면 खर राइण पो को辉से देखें भाग कि यह कंपनी क्रेट हो गई है यहां पर हमने यूजर नेम और पासवर्ट से ओकर दिया अब एक आप्शन यह होता है कि हम इसमें ब्रांच इस ग्रेट है कि तो हम दो ब्रांचे करते हैं एक नागपुर के लिए और दूसरा जो ब्रांच करेंगे वह सुरत के लिए डाट इस बिलांग तो डिफरेंट इस जैसे हैड़ आफिस की कन्फेग्रेशन में हम यहां पर डालते हैं कि यह जीस्टे नंबर समझो आपका आई कि ए बी सी डी इवर्न टू त्री फोर कि एफ है और इसको में सेव कर दिया यह तो पैयंकार्ट नंबर होगा जीस्टे नंबर भी डाल देता हूं कि इसी के वुद्वेश्टा में टू सेवन कि लास्ट में कि वान जड़ अब दूसरी जो ब्रांच है है वह आपकी पूले में तो हम पहले की ब्रांच करते हैं यहां पर वोने की जबी ब्रांच करें कि यहां पर तो फीचर आना ऑप्षन में जाना है इंटरप्राइश की जाना है और फिर यहां पर आयड़ ब्रांज मास्टर में पूरे करके अपने डाल दिया कि अधाइब आप्शन को यह कर लेंगे वाउचर से लिग्रूप क्रेट यूजर और ट्रेट एप्ट प्रेट वाउचर से लिग्रूप क्या करता है जितने भी वाउचर टाइप होते हैं सब टाइप में एक एक उस नाम से सिरीज को बना देता है और उसकी ग्रूपिंग कर देता है अगर यह पूर्णे ब्रांज की जिस्टी नंबर हैड़ आप इसकी कंपनी के जिस्टी नंबर से डिफरेंट है तो जहां पर यस करके आपको जिस्टी नंबर डिफाइन करने की ज़रूर पढ़ेंगे अगर आपका जिस्टी नंबर सेम सेम है तो आपको कुछ करने की ज़रूर नहीं है इसको डिफाइन नहीं करेंगे अगर आपको दोनूं ब्रांच में दोनूं ही कंपनी का डेटा चाहिए status like branch office में चाहिए branch office की head office में चाहिए तो फिर आप यहां पे main store को भी add कर लेंगे ताकि दूनों का stock भी आपको दिख सके और दूनों के entry भी दिख सके पहले हम single single करेंगे फिर बाद में हम इसको club करेंगे फिर देखेंगे यह club कैसे करते हैं अब बिजी जो हमारी आईडी है वो सुपर यूजर की आईडी है उसमें सब होता है लेकिन हमें अगर कोई यह बोलता है कि हमें एक ऐसी आईडी बनाके देदो जिसमें खाली head office कहीं डेटा दिखें ब्रांच office नहीं दिखना चाहिए तो फिर आप क्या करेंगे तो उसके लिए आप क्या करेंगे आप वाउचर कंफिग्रेशन में जाएंगे वाउचर कंफिग्रेशन में जाने के बाद यहां पर सब में में और पूने रिखेगा यहां पर आपको करना है वालेंगे लिख और यहां पर फांट जाना है और यह जो करना है जब ऐसो चाह यहां पर जोने वाले रोल जाएंगे क्योंकि इसमें हो चुकी है अब हम दिसकों सेलेक्ट कर लिया और सेव कर लिया तो यह वाउचर सुरीज ग्रूप को अगर हम किसी सो टैग करना चाहते हैं तो इस तरह से हम टैख कर सकते हैं अब इनका याचो याचो करके हमें आईडिया पासवर्ट बना दिया और यहां पर वाउचर सुरीज ग्रूप दे दिया कि यह वाउचर स्रीज ग्रुप देने से यचो की सिरीज ही खाले उनको दिखेगी उने की सिरीज उनको नहीं दिखेगी अगर हम लॉगी यचो से करते हैं अगर आपको यहाँ पर चेक भी करना है तो मैं चेक करके भी बता देता हूं अब हमारा अब दोल से आज है कि कंट्रोल व्यू किया और यहां पर यह दालके लागइन कर दिया यह लागईन हो जायए लागउं तुम यह तो लागिन के बाद अगर यहीं पर फिर से आगे स्केप करके आप आओगे और यहां पर आइड करोगे तो आपको में कलामा कुछ नहीं दिखेगा और इसलिए तरह से अगर आप पूने वाली लागिन करों को कि प्रूने दिखेगा तो में गाय बुजाएगा लेकिन बिजी एड्मिन है तो एड्मिन लागिन में आपको में भी दिखेगा औरूने भी दिखे तो आप अब जब हम यहां पर सेटिंग करते हैं एक चीज भी यहां पर एकस्प्लेंट भी कर देता हूं वो किस-किस में क्या-क्या चीज़े काम में आती है कि सुपर यूजर्स लॉजिंग करना पड़ेगा करने के लिए करने के लिए पहले तो जो ब्रांच क्रीट की है वो ब्रांच किस स्टेट से बिलांब करती है इस्टेट का नाम आ अगर यहां पर सूरत होगा यहां पर गुल्रात आजाएगा टैग वाउचर सिरीज ग्रूप और यह जैसे हम ब्रांच करेंड करते हैं लेकिन आपको उस ब्रांच पर दूसरी स्रीज अगर टैग करनी है तो भी आप टैग करतें कि डिसेबल वाउचर सिरीज ग्रूप फिल्टर और रिपोर्ट में रिपोर्ट से अगर डिसेबल करना है तो यहां पर यस करते होगे तो वो डिसेबल हो जाएगा भाई डिपोर्ट जब यह रिपोर्ट देखते हो तो वहां पर वाउचर स्रीज का ऑप्शन दिपता है कौँसी वाउचर स्रीज का चाईए ऐसी हम मास्टर स्रीज ग्रूप है पर यह युटिलाइज़ इस परपच के लिए करते हैं कि कौन से कस्टमर या कौन सी आइटाम कौँझ से ब्रांच से बिलाउं करती है तो डेटा वेन एक ही रहेगा लेकिन उस ब्रांच में वही particular item दिखेगा जो हमने उस ब्रांच के लिए टाइग किया होगा तो यह पार्टी और आइटम को branch-wise tag करने का काम करती है अगर हम tag नहीं कहाँ गया तो वहहं अब हम एक दो एंट्री कर लेते हैं इसमें पले हम हैर आफिस में एक एंट्री करते हैं यहां पर एक कस्टपर बनाते हैं हुएंप लेटर व में इस स्भाल में इसाल और यहां पर ओपनिंग बढ़ने डालता अधो अधो कि आपका इस्टाप कहां पर बढ़ागा है हमने जाले आज सो इदर पढ़ा हुआ और पुने में 200 पढ़ा हुआ है इस्टाप की वहलू भी हम सौर पर केशाते ले लेते हैं कि यह प्राइज को अप्शन आता है अगर ब्राइज की प्राइज आपको अलग-अलग रखनी है तो आपन रख सकते हैं कि यहां पर हमने एक पंद्रापेश लिए डाल दिया वान सिस्टीपाइज को शेव कर दिया कि अधुए कि अधि हम ब्रांच ऑफिस में भी कर सकते हैं कि हम इसी एक को मोडिफाइज कर लेते हैं एक और इसको कॉपीपेश करके उसमें डाल देते हैं कि इस पीड को थोड़ा बढ़ा देख लिए है कि देट हमने दो थारीका डाल दिया कि क्वांटिटी में हमने थोड़ा कम जादा कर लिया कि रेड भी थोड़ा प्लस माइनस कर दिया कि अब देखा कि अब जर देखांके में अभी पार्टी का रभी की है कि अभी यहाँ पर पूछे का कुन से व्राइं कर चाहिए आजए मैं और यहाँ पर आल आ जाएगा पूनिक आए तो कि वह यहाँ पर कूनिक आएगा कि जहां पर वाउचा सिरीज गुरिप का उप्शन रहेगा वहाँ पर जैसे आउसरी नियुक्त से कि बिल्स रिशीवर कि आल एकाउंट अब यहां पर जबी जाओंगे कि यहां पर एक मरता है किसी किसी रेपोर्ड में आपका वाउचा स्थिरीज का भी ऑप्शन देता है वाउचा स्थिरीज गुरुप का आपको फिल्टर करने लिए तो उसमें फिल्टर कर सकते हैं अब हम इसके आगे डिसकस करेंगे यह तो सिंगल ओफिस हो गया और मल्कीपल प्रांचे जमने बना दी है और लेखिने लेकिन हैं नहीं बनाया है लेकिन अर्ष बनाना तो कैसे से बनाएगे कि एड्मिनिस्रेशन में वे पिच्टर अप्शन में गए यहां पर उसको यह कर दिया जो चीजें यहां पर है वो मने यहां पर कि यहां पर हमने में डिश्टोर डाल दिया है क्रेट यूजर यूजर अलड़ी क्रेटर रहे है कि अब यह से करने के बाद कि हम यह यूजर आइडिया में ब्रांच को भी टैग कर देंगे तो हमारा यह आईडिया है कि इसमें यह प्रांच भी टैग हो जाएग कि यह दूछी टैग होने के बाद आपको बैलेंस एक कोई भी रिपोर्ट देखें जहां पर ब्रांच का ओप्शन आता है तो वहां पर आपको दो आप्शन दिखेगा यह चो और को नहीं यह चो जबी देखोगे तो आपको इस तरह से स्टॉक आएगा इसमें आपकी एक ही बिल आएगे बिल नंबर एक दोजों में एक ही नंबर बिल लेगा अगर यहां पर आप सेलेक्क करोगे पूर्ण रहीगी तो पूर्णे के हिसाब से आपको डेटिल आजाएगा यह वादी आएगे अब यह रिपोर्ट तो होगी हमने आपको बताया ब्रांच कैसे क्रेट करते हैं और वाउचर से गुरूप कैसे क्रेट करते हैं और वाउचर से गुरूप को हमने किसी ब्रांच से टाइक करना है तो कैसे टाइक करेंगे अब हम यह देखते हैं कि एक दूसी कंपनी ब्रांच आफिस बनाते हैं वो ब्रांच आफिस में डेटा का सिंक्रोनाजेशन करते हैं कि हमारी यह दूसी कंपनी कर लेते हैं यहां पर अब कि यहां पर अब दाल दिया विजी पुने प्रांच कि अ है कि अ कि यह कंपनी क्रेट करने के बाद हमें इसके बाद आपको वाउटर टाइगिंग करनी है कौन-कौन से वाउटर आपको सिंक करवाने हैं कि जैसे कंफिगरेशन फीटर और आप्शन एंटरप्राइब फीचर भी जाते हैं तो यहां पर एक आप्शन आता है लास्ट में इनेबल यह चोंब इनेबल यह चोंब यह करेंगे तो यह पूछेगा इस कंपनी बिलांग टो ब्रांच आफिस और हैड आफिस अगर यह यह चोंब है तो एसक्वल एडिशन में ही आप हैड आफिस कर सकते हैं एक्सेज मोड में हैड आफिस का आप्शन आपको नहीं मिलेगा यहां पर यहां पर जभी हम पूर्णे सेलेक करेंगे और यहां पर सिंग को यस करेंगे यह बहुत सारे आप्शन को यस कर देगा यह आपको ध्यान में रखना है कि कौन सी चीज कैसे क्या करनी है ऊपर वाला जो मेंटल है यह ब्रांच क्रेट हो गई हम फिर से एड आफिस में चलते हैं कि नीचे की मास्ट मास्टर सिंक्रोनाजिशन के लिए जो ऑप्शन दिया हुआ है यह बताता है क्या आपको मास्टर क्रियेट कहां पर करने दोनों जगां करने हैं या केवल एक जगार करना है तो वार्डिंग से पता चलता है वह यह लाव क्रेशन इन बियो आएड क्रियेशन इन बियो और थार्ड मन एलाव क्रियेशन इन बियो यह चोग तो मतलब यह दोनों के चछी वह क्रीशन कहां पर करना है कि इसा अघर सब्सक्राइस हुआं कर सकते हैं तो यह जो option है यह अगर हम नो कर देते हैं तो branch office वाला ना तो create कर पाएगा ना तो modify कर पाएगा और यह वाले option को अगर हम no कर देते हैं तो head office वाला ना create कर पाएगा ना modify कर पाएगा तो यह आपके option होते हैं कहां पर creation का राइट देना है या कहां पर नहीं देना है इसके नीचे जो ऑप्षन है आपडेट एकांट बैलेंस इन ये चो अपडेट एकांट बैलेंस अपडेट करवाने रहते हैं जैसे आपडेट एकांट बैलेंस इन ये चो करना है तो इसका मतलब ब्रांच ऑफिस से हेड़ ऑफिस में जाए अभी जैसे हमने आईटेम के मास्टर में हजार पिस का स्टॉक डाला हुआ था में इस्टोर में आट सो पड़े थे पूरे में दो सो पड़े हुए थे वह स्टॉक करकर हमें ब्रांच ऑफिस में अपडेट करवाना है तो हमें क्या करना पड़ेगा अपडेट आइटम ओपनिंग बैलेंस इन दियो यह वाला आप्शन को टिक करना पड़ेगा हम यह मान के चलते हैं एड़ ऑफिस के इंद्री बड़ाबर है पासेंटर अगर नहीं यूज कर रहे हैं तो इसको एंटिक कर दें और बैंक रिए को अगर यूज कर रहे हैं तो आप टिक कर सकते हैं नहीं कर सकते हैं यहां पर नो करते हैं कि इसका यह जो स्क्रीन होती है इसका मतलब यह होता है का आपका क्रेशन भी ब्रांच आपिस में होने वाला है और अगर यह नो करके आप इसको यह कर दोगे इसका मतलब यह हो गया इसका क्रेशन की हैड ऑफिसमें होने वाला है यह बाउचरता है अब यह तो हमने एक बात देखते हैं यह कैसे काम करता है यह हमें स्क्रेट करते हैं इसको फिट किया यहां पर करते हैं अब हम चलते हैं ब्रांच आफिस में कि एसक्वल सर्वर को डेटा को ब्रांच आफिस को हैर आफिस से लिंक करने लिए क्या करते हैं कि सबसे पहले तो आपको पोड ओपन होना चाहिए पोड फारवड़ेट होना चाहिए वन फोर डबल तरी गांव वह चीज़े हम अभी यहां पर नहीं बताएंगे हम यह बताएंगे उसके इसकी अगर फारवड हो गया तो इसकी इसकी तरह से यह हमारा एक्सेस का डेटा है कि ब्रांच आफिस कि सबसे लाउस्ट आप्शन है इनेबल यह तो डी ब्योट डेटा सिंग और यहां पर ब्रांच आफिस क्लिक करके यहां पर कंफिगर पर क्लिक करें नीचे आएंगे तो इस्पेसिफाइज सर्वर इंफोर्मेशन बिलोग वो चीज हम फाइल से भी कर रहेंगे यहां से प्रांच करके भी हम यूदिलाईज कर सकते हैं मत जब रही हिए तरह से एक दों करते हैं तो अभी हम यहां पर मैंूट गाल जेते हैं कि अधिक क्ली करण आथ कैसे लग कि और कर आइस दो फीजिए एशक्योवल 2014 user id by default जो रहता है और पास्वर्ट था बिजी एकलेट 123 कंपनी कोड आपको वही डालना है जो यहां पर कंपनी कोड बना हुआ है अगर हम कंपनी कोड देखें तो यहां पर कंपनी 001 है तो आपको यह बिजी टाइप नहीं करना है केवल कम 0001 टाइप करना है तो आपने यहां पर डाल दिया कम यहां पर आपको डालना है ब्रांच का नाव जो ब्रांच आपके क्रेट हुई है वह ब्रांच का नाव डालना है यहां पर डालना है यूजर आईडी यह यूजर आईडी जो ब्रांच में क्रेट करके आपने शाइन किया है वह डालना है अ अगर आप मैनुल आटोमेटिक क्रेड करते हैं दोनों आईडी सेम तो सेम होती है अब आपने रीड है आप इसके लिए पुरावाम आ रहा है अगर यह अब यह आपके किया है जैसे हमने क्लिक यह आगा दो यह आगा दो इस्टार्ट अप्रोसेस आप स्पेसिफाइड अफिस मेटरियल सेंटर वगले वगले तो यह आप क्लिक करेंगे और इस पर किलेंगे करेंगे ब्रांच आफिस में जब हमने कंपनी क्रेट की थी तो सारे सिरीज के ओल में में के नाम से थे सिंक्रोनाइज होने के बाद सारे सिरीज आटोमेटिक चेंज होके पूने हो जाएंगे वह भी मैं दिखा देता हूं कि कि यह हो गया हैंड सेक हैंड सेक मनलब हमने हैड आफिस और ब्रांच आफिस को कनेक किया यहां पर अगर आप सिरीज देखोगे तो पहले में था लेकिन अभी सब में पूने-पूने ही दिखेगा क्योंकि सेटिंग में वह सब को आप्रमेंटिक रिनेम कर लिया कि अब अगर हमें हैड आफिस का डेटा यहां पर लेना है तो हमें क्या करना पड़ेगा एंट्री की है वह एक पास सेंड करना पड़ेगा अब यहां पर डाल दिया डेटा एक्सपोर्ट एंपोर्ट बलक अप्रेटर टूए एक टूम्हां यह ब्रांच अकाउंट है है हैड आफिस पे जाएंगे कि अगर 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 कि मास्टर करना तो मास्टर आमने मास्टर कुछ किलिट किया नहीं है क्यों आइटम है यह आइटम हमने डाल दिया कि और ऐसे राणजेक्शन पूर्य बिल्दी कि अब इसमें कोई इंद्री नहीं है फिर विए हम साली ले लेते हैं कि अब हम ब्रांच आफिस में सिंक करके देखेंगे यह सिंक में क्या-क्या चीजिए आ रही है कि अब यहां पर आपको एक आइटम मास्टर हो कि सिलिकेंद्री दिख रही है इसीव डेटा और पर फ्राम है जो जो वहां पर डेटा इंट्री है वह यहां पर आजाने चाहिए पुश्ट अब पूने की लिए हमने यहां पर सिंक कर ली अब पूने में एडा ऊफिस में कोई यह नहीं कर सकता क्योंकि उसकी सब्सक्राइब करना चाहेंगे तो आप नहीं कर सकते क्योंकि वह रिस्ट्रिक्षन लग जाता है कि कहां पर होने वाली है अभी जिसे हमने यहां पर लॉगिन किया अब जैसे हम पूने का इंट्री मारेंगे तो बताएगा वाउचर इंटी स्रीज विल बी आड़ेट यह एक इंट्री होगी है अब हम एक पर्चेज के बरेंट्री कर देते हैं यहां पर पर्चेज में भी हम दोनों इंट्री कर देते हैं एक बार आइटम वाइज कि यहां पर हमने सप्लायर बन डाल दिया उहां पर्चेज sous बाइब माँ कर देते हैं कि आप यहां पर कितनी भी करोगे कोई भी में सेट का डेटा ब्रांच आफिस में तब तक नहीं जाएगा जब तक हम सेटेंग में कोई चेंजिज नहीं करें कि अब सेटेंग में चेंजिज क्या करने पड़तेंगे आपने यह भी देखना है अब जैसे हमने सेल्क एंट्री में एक एंट्री यहां पर डाल दी पूने में पूने में दुलेगा नहीं अब हम अगर ब्रांच आफिस में कोई इंट्री डालते हैं तो आटमेंटिक हैट आफिस में आ जाएगा वोड़ में दिखा किता हूँ कि यहां ने कैसेल किया कैसेल में यहां पर पूने डाल दिया आइटम 1 दस पिश 156 सेव कर लिया अब इसकी सिंकूराइजिशन आए यह तो मैंट्वल होए एक तो आटमाटिक है आटमाटिक अगर आपको करना है तो यहां पर टाइमर का भी हमने आप्शन दिया है अगर ट कि पिरियाडिक डाला दिया आपको जितने गंटे एक गंटे पलागाना तो 60 में दे दो दो गंटे पलागाना है तो लेट कर दो जैसे भी आपको पीरियर्ट पसंद आए उसके इसाफ लागा लागिन और पॲोज के लिए नवा तो सके सब्सेंना यहां में सेुओं करते हैं तो इसके यशाफ ही आइक औमाटिक चलता के आप है आप हैड एड़ आफिस में हमने एंट्रिस लेखिए टाली ने मीच में डाली टी तो में ब्रांच में डाली थी इसलिए वह यहां पर नहीं दीखेगा इंट टूब सेंड टू यह चो में तो जाएगा आट टूब इसमें एक अकाउंट मास्टर आ रहा है क्यों कि हम ने एक मास्टर क्रेट करिव किया था वो आ रहा है तो सप्लाइर वन यहां पर आगया ब्रांच आफिस में और बाखी जो सेल बिल किंठी की थी वहाँ पर चलेगी कि अब लोगों को चाहिए क्या यह तो यहां पर आपका पूर्णे का तो दिखराया ब्रांच आफिस में लोगों को कभी कभी ऐसा चाहिए कि हमें दोनों ही ब्रांच का डेटा दोनों ही जगा चाहिए मनला branch office में अगर हमें login करें तो हमें head office का भी इसारी चीज़ें दिखने चाहिए head office में login करें तो branch office की भी data देखनी चाहिए उस case में हम क्या करेंगे जो series HO के लिए बनी हुई है उस series को branch office के voucher series group में merge करेंगे मर्च करने के लिए हम क्या करेंगे पहले हम branch office branch office में जाएंगे पहले हम head office में जाएंगे यहाँ यहां पर पूर्णे वाले हम define करेंगे का रड़ कर लेंगे कि just select all करने के बाद करें पर फिर हम क्या करेंगे synchronization वाले option में जाएंगे और यहां पर क्लिक करने के बाद जो metra 2007 तो perpetual option है इस इसमें मैन भी आगिया है आप दिखरें में भी इसमें आ गया आप इसको क्या करेंगा है कि एलाव क्रियेशन इन वीओ में में एंट्री तो हेड़ आफिस से होने वाली नहीं है जब में की स्रीज में एंट्री हेड़ आफिस से होने वाली है लेकिन यहां पर लिगा है एलाव क्रियेशन इन वीओ तो हब इसको वाइस वार्षा reverse कर देंगे No No को पहले ले लेंगे और Yes Yes को बार में डाल देंगे हमें क्या करना है? Allow creation इन हो को Yes करना यह वाला Yes Allow modification हो और यह वाला option को No और यह वाले option को No इसी तरह से जितने भी main वाले हैं सबको update करना पड़ेगा अगर आपको सब इंट्रीज सब जगा पर चाहिए तो यह हमें एक बार अपडेट कर लेते हैं हमने कॉपी पेस्ट यूज़ कर रहे हैं ताकि थोड़ा जल्दी हो जाएं कर दो कर दो है कि अगर यह हमने सारे को कर लियुक्त आप और यहां पर यह चीज़ से करने के बाद कि आपको पहले फिल्स आपको ब्रांच आफिस में जाना है कि ब्रांच आफिस में जाने के बाद आपको उदर जो हमें कन्फिग्रेशन किया है जब तक वो रीड नहीं करेगा तक काम नहीं होगा रीड़ आफिस कन्फिग्रेशन को आपको फिल से क्लिक करना पड़ेगे यहां पर आपकी मेरे वाली सिरीज आपकी फिल से क्लिक हो जाएगे यह सिंग्रोनाइजिशन का ओप्शन आ गया इसको कुछ नहीं है यह बेकेंड में चलना है यह बेकेंड में चलना है अब यह कंफिग्रेशन रीड होने के बाद आप ब्रांच आफिस में कोई भी एंट्री करोगे वह पूरा का पूरा हैड आफिस में आजाएगा अब जैसे अगर मैं यहां से फिर से बल्क अपडेट करके अगर अपडेट करां तो सारी इंट्री यहां पर आ जाएगी आपको कुछ करने जरूत नहीं है देखिए पहले के और पूने वाली भी आती थी अभी में से वाली भी सारी आपकी यहां पर पहुंच जाएंगे कि अब हम ब्रांच आफिस में आजाते हैं कि एक्सेंज करते हैं यहां पर कि यहां पर एक पर्चेंज है दो सेलर रिसीव कर लेते हैं कि अब आप चाय एंड्री में में करो चाय पूने में करो दोनों डेटा दोनों ही जगा मिलेगा लेजर भी सेम सेम मिलेगा कि आप कि अब यहां पर एक इसूज यह आता है कि हमने में इस्टोर को टैग नहीं किया है तो यहां पर एक बाद देख लेते हैं अध्यक के आई है नहीं आई है वह भी देख लेते हैं दो में जो एंट्री हमने की है वो यहां पर आगी है तो इसका मनलब हमने हैड आफिस में में इस्टोर को टैग करके रखा है इसके लिए आगे अगरवाइस यह एंट्री नहीं आती थी और यह जो टैगिंग होती है वह यह जब हम ब्रांश क्रेट करते हैं तो ब्रांश क्रेशन के टाइम पर पूर्ने और में इस्टोर दोनों ही डालना पड़ता है अगर हमें डेटा वेजना है कि यहां पर हमें में इस्वर भी डाल देंगे तो आ जाएगा यह इसलिए आगा है तो उसमें नहीं डाला है अभी एक बार हम यह नंब वाउचस देख लेते हैं कितने हैं कि यहां पर आपके नंबर आप वाउचस जो हैं टोटल कि और यहां पर कि तीवें और यहां पर चाहरा है एक बाउचर अभी यहां पर नहीं आए है अब हम देख लेते हैं वह कौन सा बाउचर है करेंस वाउच इंद्री करेंस प्रेड आउपिस में नहीं गई है कि यह इसलिए नहीं गई है यहां पर में इस्टोर डाल दिया गया है हम अगार करके दे करें कि यह पूर्ण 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 है यह वारा नलत है कि इवरा मेंखेल के वी अनितार लिखते हैं, पृर्ण झोर्ण पूर्ण पड़ण पिल बीखते हैं कभी कभी ऐसा भी होता है यह पाइप लाइन में पड़ागा था रिसीव करना पता है कि अब देख लेते हैं अब यह प्रेक्वेंसी के टाइम पर आटोमेटिक सिंक होता है अब यह टोटल चार इंट्री ब्रांच ऑफिस में भी सेमें इंट्री तो आप ब्रांच ऑफिस में एंट्री करो कहीं से भी करो दोनों जगां सिंक होने के बाद सेम तो सेम डेटा मिलने वागा है मतलब यह कन्फिग्रेशन उस परिकेस है दोनों जगां सेम सेम डेटा मिलेगा क्योंकि हम ने इसको उसके एकॉर्डिंग की टाइग करते रखता है कर दो कर अशुर्द कर्षा होती है सब को यह चीह रहेगा सब ब्रांच मिलना चाहिए तुश्य कि बूर्ण बूट सो कि क آऊ कि क्या करना है प्रू complement को को करना है हम ईस मैं में च्रिफेवर्ण बेंचेंज क्या क्या वह भी चेए वाइस पर तो कि मल्टिप्राइच अकाउंटिंग में जो हमने यह सेटिंग किया है में सेटिंग यह है अब इसमें कभी-कभी लेति अगरशाज में बेनीफिट होता है और इसर में यह कंभी-कभी-कभी यह बोलते हैं कि आउंडियो जगा का दो हमारा कि लेकिन से परसंदकार यह भी रेक्वायरमेंट होता है किस ब्रांच ऑफिस में सब को नहीं देखना चाहिए इसको हमने वह राइस दिया है तो इसमें भी हमें ब्रांच ऑफिस में एक बनाना पड़ेगा उसके अक्वार्ण में उसके टाइगिंग खाने पड़े ऑफिस में एक ब्रांच और बनाते हैं सुधार ऑफिस में हो च pouvकी बनाते हैं और surface और फिस देखते हैं उसमें हम इस क्या दिक्कत आते हैं वह बतायimbere यह सारे चीज़े अमने आलमर्स देखे लिए अब हमें एक चीज और भी यह देखना था स्टाप ट्रांसपर के एंट्रीए अगर कमी है तो हम किस तरह से कर सकते हैं और दोनों जगांगे जानी थिये वह कैसे जाएगे छाइब लेकिन हमें हार एक डेटा को वहाँ पर नहीं भीज़ना के लिज़ना है इन केज आगर हेड आफिस में कोई अफिस से ब्रांच ऑफिस या ब्रांच आफिस ट्रांश आफिस ट्रांसवर होता है उसके इस वाऊच शीरीज ग्रुप में हमें state करना पदता है और सारे ही मटिस टो करना पड़ता हैं के दो पॉइंट होते हैं एक सिरा अग test हो और में हम्हां ब्रांश किर्श कि सी चाना है तो स्विए आसब कि मेरत करना पड़ेगा और मैं 11 collector और हर एक ब्राइचों में टाइक करना पड़ेगा तो फिर यह प्रावलम आपका सौल हो जाता है अभी तो हमने अल डेटा अल ब्रांच करके देख लिया कि पूने के पूने की ब्राइच में करने केंयिं लिज Еई करने करने के लिए आपकास्ट करने करने के लिए आपके काफ़्स में जूंध होके हैपके हैं ब्रांच के लिए अख्राव होगा वह फ्राइटा के लिए वो इंट्री करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा वो अभी हम समझेंगे अब हम हेड़ आपिस बजाते हैं कि एक ब्रांच प्रेक्ट करते हैं कि ब्रांच का नाम डालते हैं सूरत कि अब यह स्टेट डिफ्रेंट हो गया उसके लिए हमीं क्या तरना है यहां पर गुजरात डलना है और यहां पर उसकी जो भी रहेगी वह कंफिगर करनी है कि गुजरात का जो भी रहेगा कि मुझे द्यान में नहीं है इस तरह से आपको कंफिडर खर लेनी है और से उपर लेनी है अब आप गुजरात में इस्टाप ट्रांसपर तो नहीं कर सकते हैं तो वह जो सिनारियों में बता रहा हूं वह सिनारियों समझने के लिए आप पर जेस्टी रूल वह सूरत ब्रांच काम में नहीं आएगा अब लोकल सिंगल स्टेट बे ब्रांच और बनाते हैं तुर्स से आपको यह चीज़ें में समझाता हूं जहां पर एक्च्वल स्टाप ट्रांसपर करते हैं फिजिकल स्टाप ट्रांसपर नो से हमें यहां पर अब यहां से पूने वाला अगर कोई मतेरियल अपने इदर से नासिक में भेजता है तो वो मतेरियल नासिक में आटमेटिक रेफ्ल sends हो जाए वह कैसे होगा वह चीजे थे क्योंकि वो पूरिभी एक ब्रांच है नासिक बक्रांच है सबसे पहले smiles सबसे पहला पॉइंट तो यह है यहां पर सारे अपको डालने पड़ेंगे पूने में इस्टोर शूरत तो इसका मतलब यह हो गया किदर कोई भी मटेरिल सेंटर उसको ट्रांसपर हो रहा है तो उसको दिख जाएंगा दूसरी चेटिक ऐसे पूने भी हमें आपड़ेगा शूरत नासिक यहां पर दिखनी चाहिए तो उसके लिए हम क्या करेंगे यहां पर और पूर्णि में जाएंगे तो जहां पर इस्टाउक ट्रांसपर है यह उपर वाला सेनारियो तो यहां पर सब में हमें टिक करना पड़ेगा इसमें भी इसमें भी तो फिर इस ट्राक के ट्रांसपर गेंटरी वह एसे पर तरिगा कि ऐसे नासिक में भी हमें करना पड़ेगा क्योंकि एक जगा गिंट की दूसरी का जा नहीं है कि में यह यह अब हमें क्या करना है कि यहां पर जो हम ब्रांच कंफिगर करते हैं कि वहां पर अलाव डिस अलाव करना पड़ेगा कि अब जो इस्टाप ट्रांस्पार्जन डिया अब यह पूने है पूने भी हो गया कि अब बाकी बीए नो नो रहेगा कि नासिक में कि अब यह उल्टाओ गया इसको ने स्युक्राइब गया इसे नासिक भी लेगा कि अब यह लेगा इसमें स्टाप्टाइब अब यह पूने कि अब यह खुक्त कि अब यह लग्ध करें कि अब यह व यह लुटाइब यह लुटाइब श्रज़ इस्टों कि अब यह झाल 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 अब हम एक ब्रांच करते हैं और तब तक हम जो पूने वाले ब्रांच है उसको पूने से आम एक इस्टाप ट्रांस्पर करेंगे नासी को और पिच्चे करेंगे वो एंट्री नासी को जारी यह आनीजा झाल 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 पूर्ज़ा उप्रांच आफिस से फोड़ा कन्फ्यूजिंग है क्योंकि मैं डिपल विंडो खुले रहते हैं है लेकिन हो जाता है को सब्सक्राइब सब्सक्राइब करते हैं कि अब इसमें नासिक करते हैं कि पहले हुआ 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 है कि यह कंपनी यहां पर क्लेट होगे हम इसको हैड आप इस ब्रांच आपिस में एड़ाप इस कंफिगरेशन के टिकल लेते हैं कि यांपे व्यान पर का थे ब्रांच नासिक पास्वार्ड नाशिक एड़ाट इसक्ट आप्र कंफिट्रेश्म प्क्रिज़ाट्वार्ण वाहिए को यहांपें चंफिगा इसक्राइब क्या आप्याट्थम्ट्रेशन कि आप्यां शुआ है। शाड़ाट्यशन नासिक् प्रणस्पर करेंगे और फिर नासिक पर चेक करेंगे वह इस्टप ट्रांस्पर हो के नासिक में आया है और नहीं अब हम पूरे वारे ब्रांच में चलते हैं यह हमारी पूरे की ब्रांच है यहां पर हम इस ट्रांजेक्शन में गए तर्सक्रांजेक्शन में और यहां पर एक इस्टाप ट्रांस्पर करेंटी थिह ढालेंगे हैं फिर पूरे की पूरे की ब्रांच है पांच रॉपोंटा आज चुछ आसका नंबर तू नाशिक आखुनग में पूरे नासिक अ कि आइटम यह जाएगा पीस हम एक राइंटम लिए डाल देते हैं कि और कि 17 पीस कि और इसको सेफ़ करने के बाद यहां से हम डेटा एक्चेंज्ज करेंगे पूरने से पहले कि स्टाप ट्रांसपर के एक लिए यहां में चला गया यह होने के बाद कि हैड आप इसमें रियल टाइम अपडेट नहीं होता है वहां पर रिस्यू करना पड़ता है यह तो वेट करना पड़ता है इसके लिए हम यहां पर रिस्यू कर लेंगे डेटा को यहां पर आएंगे और यहां पर रिस्यू डेटा प्रांप डियों करता ओप्शन आएगा इसको रिस्यू करने बाद पर हम यहां से नासिक के ब्रांच में जाएंगे और यहां पर देखेंगे कि हम हैर आफिस ब्रां आपको पूने से नासिक में आई हुई है तो यहां पे हमने तीन तीन चीजों के इंपल्ड किया एक फेड़ ऑफिस है दूसरा ब्रांच आफिस है तीसरा ब्रांच आफिस कि एक ब्रांच आफजिस दूसरे ब्रांच नीट करता है तो उस ब्रांच में अब्र्श को रजाता है वह डेटा पह सब करना से ज़िए रहता है कि एस पर काफी हम आप अप आप आप सेशन में किसी को को को兒 है तो बट बंगा संब्सक्रा merry और को हुआ सकते हैं टांम बी काफी शे बजनेवाले है और किसी को कोई 2 ciert कि को काई है कि सरक आप किसी को भी अगर कोई है तो पोर्सकते हैं I झाल झाल झाल